किसानों पर किए गए बल प्रयोग की वजह से पहले से ही आलोचनाओं का सामना कर रही हरियाणा सरकार आज फिर एक बार सवालों के घेरे में खड़ी हो गई है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि किसानों पर बल का प्रयोग तो नहीं किया गया, लेकिन थोड़ी पानी की बौछार और टीयर गैस छोड़ने को वो बल नहीं समझते। देखिए ये रिपोर्ट।
आयोजित कार्यक्रम उनका कांग्रेस का, पंजाब सरकार का है, इसलिए उससे वो अब पीछे भागना चाहते हैं, हटना चाहते हैं। हमने इसलिए रोका कि आप लोग आगे मत बढ़िए, दिल्ली में इतनी बड़ी संख्या कोई अलाउ करेगा नहीं। लेकिन जब वो बात नहीं मानी और बहुत उन्होंने जोर जबरदस्ती करके आगे बढ़ गए हैं, तो हमने इतना जरूर है कि फोर्स यूज नहीं करेंगे और इसको मैं पानी की बौछार मारना और टीयर गैस छोड़ना, ये कोई इसको मैं फोर्स नहीं मानता हूँ।
तो सुना आपने क्या कह रहे हैं हरियाणा के सीएम साहब। सीएम साहब के मुताबिक ये बल प्रयोग नहीं है, बल्कि किसानों का स्वागत किया जा रहा है। ठीक उसी तरह जिस तरह से चुनावों में जुमले दिए गए, किसानों को कहा गया उनकी आय दुगनी की जाएगी और आज उन्हें फकीरों वाली हालत पे लाकर खड़ा कर दिया गया है। जिस देश में जय जवान और जय किसान के नारे लगाए गए, उस नारे के सहारे जिस देश ने तरक्की हासिल की, आज साहब ने उन जवानों और किसानों को एक दूसरे के आमने सामने लाकर खड़ा कर दिया है। मकसद सिर्फ अपने पूंजीपतियों मित्रों को फायदा पहुंचाना। जिस बीजेपी सरकार ने नारा बुलंद किया था, बहुत हुआ किसानों पर अत्याचार, अब की बार बीजेपी सरकार, आज वही सरकार इन किसानों पर अत्याचारी बनकर टूट पड़ी है। इस कड़ाके की ठंड में पानियों की बौछार और टीयर गैस को ये कहते हैं कि बल प्रयोग नहीं किया जा रहा। जिस सरकार ने किसानों की आमदनी को दुगना करने का वादा किया था, आज वही सरकार एम एस पी को खत्म करने पर तुली हुई है, ताकि सीधा का सीधा फायदा पूंजीपति मित्रों को पहुंचाया जा सके। आपको बता दें कि सरकार ने नए कृषि कानून में एम एस पी का कोई जिक्र नहीं किया है, जिसका डर किसानों को सता रहा है कि अगर एम एस पी खत्म कर दिया गया तो उनका क्या होगा। आपको बता दें इस कानून में अनाज, दलहन, तिलहन, खाद्य तेल, प्याज, आलू को आवश्यक वस्तु की सूची से हटाने का प्रावधान किया गया है। इस कानून के तहत किसान ए पी एम सी यानी कृषि उत्पाद विपणन समिति के बाहर भी अपने उत्पाद को बेच सकता है। सबसे बड़ा विवाद का कारण यही दूसरा कानून है।
क्योंकि इस कानून में सरकार ने कहीं पर भी एम एस पी का जिक्र नहीं किया है। एम एस पी यानी न्यूनतम समर्थन मूल्य, जो किसानों को उनकी फसल का मिलता है। अब किसानों को डर सता रहा है कि सरकार अगर उत्पाद विपणन समिति को बंद कर देगी तो हमें हमारी फसल का न्यूनतम समर्थन मूल्य भी नहीं मिलेगा, क्योंकि कॉरपोरेट घराने अपनी मनमर्जी से अपनी कीमत पर खरीदेंगे। यहीं से विरोध शुरू होता है। सरकार से किसानों की मांग सिर्फ इतनी है कि सरकार लिख कर दे दे कि एम एस पी पर ही उन्हें उनकी कीमत दी जाएगी, लेकिन सरकार है कि इसको लिखने के लिए तैयार ही नहीं। सरकार मौखिक रूप से बोलकर तो कह रही है कि हाँ तुम्हें एम एस पी मिलेगा, लेकिन इसे कानून का रूप देने के लिए तैयार नहीं। सरकार की कथनी और करनी दोनों में जमीन आसमान का फर्क नजर आ रहा है, जिसके लिए किसानों ने इतने बड़े आंदोलन का आयोजन किया है। तो आपको क्या लगता है कि क्या ये सरकार किसानों के हित में कार्य कर रही है या फिर किसानों को बहला फुसलाकर अपने कॉरपोरेट घरानों को एक नया फायदा पहुंचाने के फिराक में है? तो इस वीडियो में इतना ही। अगर ये वीडियो आप YouTube पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। और अगर Facebook page पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक करें एंड शेयर करें।